लॉर्ड कृष्णा नमन मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों, मेरे सभी प्यारे विद्यार्थी ध्यान दें, आज आपने केमिस्ट्री का chapter acid base and salt का स्टडी किया। मोस्टली लॉकडाउन के पीरियड के चलते आपको ये अध्याय घर से ही पढ़ना पड़ा। कॉलेज में इस अध्याय के साथ साथ आपको लैब में भी ले जाना होता है। तो लैब की कुछ जनरल गाइडलाइंस हैं, क्योंकि आपका चैप्टर एसिड से रिलेटेड है तो आपको पता होना चाहिए कि आपके जो कॉलेज की केमिस्ट्री की लैब होती है तो आपको उसमें क्या क्या सावधानी रखनी होती है। क्योंकि लैब में सभी प्रकार के एसिड्स होते हैं और बेस भी होते हैं, सभी केमिकल्स होते हैं। तो student should behave in mature and responsible manner at all time in the laboratory और wherever chemical are stored or handled all inappropriate behaviour is specially prohibited. किसी भी तरह का वहाँ पे इरिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देखने को मिलनी चाहिए। Student must follow all verbal and written instruction carefully. वहाँ पे टीचर्स के द्वारा जो भी आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे हर एक केमिकल के बारे में, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि आप एसिड को जीभ से टच नहीं करेंगे, आप एसिड को केमिकल रिएक्शन से फाइंड आउट करेंगे या फिर इंडिकेटर से फाइंड आउट करेंगे। आपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंडिकेटर्स आज स्टडी किए हैं, है ना। मिथाइल ऑरेंज है, फिनोफ्थलीन है, ये मैन मेड इंडिकेटर हैं आपके। आ, कुछ जैसे कि टमरिंड है, आ, आपका आ, हल्दी है, इसे भी आपने स्टडी किया है, ठीक है। तो next, student must not eat, drink, apply cosmetic और chew gums in laboratory. Lab के अंदर आप भोजन नहीं करेंगे, पानी नहीं पिएंगे, किसी भी तरह का कॉस्मेट कॉस्मेटिक्स को अप्लाई नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पे क्रीम लगा रहे हैं स्किन पे, ठीक है। और च्यू गम्स, किसी भी तरह से आप गम्स का यूज लैब में नहीं कर सकते। Wash hand through after participating in any laboratory activity. यदि आपको लैब में कोई वर्क दिया गया है तो वर्क कंप्लीट करने के बाद आपको हैंड वॉश करना होगा। Student must perform only those experiment authorised by the teacher. चूँकि हर एक क्लास के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग अलग अलग प्रैक्टिकल ही होते हैं। सेवेंथ क्लास में कोई ज़्यादा नहीं, केवल ऑब्जर्वेशंस लेवल पर ही आपको लैब में वर्क करने दिया जाता है। तो इस बेसिस पे जो टीचर्स ऑथराइज करेगा वही आप अपना एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे। Student will receive trainings related to locations and operating procedures for all application laboratory safety equipment and personal protective equipment. तो यार ये सारे के सारे इक्विपमेंट जो हैं इनको आपको इनकी सेफ्टी ही करनी है। हैंडलिंग केमिकल एंड इक्विपमेंट, तो ये जो हैंडलिंग करने का तरीका है अभी आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो थैंक यू स्टूडेंट. ये कुछ सेफ्टी रूल थे जो केमिस्ट्री के लैब में आपको करने होते हैं। Thank you, thank you very much.